आज के इस वीडियो में क्लास 12 के भौतिक विज्ञान में आज हम लोग पढ़ेंगे दो माध्यमों में तरंगदैर्ध्य के मान में परिवर्तन। यदि दो माध्यम हैं तो उसमें तरंगदैर्ध्य के मान में क्या परिवर्तन होता है, आज के इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते भी चलिएगा। तो सबसे पहले जो है हेडिंग को नोट कर लीजिए। अब यहाँ दो माध्यम जो है लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे कि माना जो है निर्वात या हवा ले लेंगे, एक पहला माध्यम हो जाएगा और दूसरा माध्यम जो है जल को ले लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे माना, माना निर्वात, माना निर्वात में, निर्वात में प्रकाश का चाल, निर्वात में प्रकाश का चाल, प्रकाश का चाल सी, प्रकाश का चाल किसे दिखाते हैं? सी। तो निर्वात में प्रकाश का चाल सी हो गया, तो यह पहला माध्यम हो गया। तथा तरंगदैर्ध्य, तथा तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य किससे दिखाएंगे? तो तरंग दैर्ध्य को लेमडा से दिखाएंगे। तरंग दैर्ध्य लेमडा हो तथा, तथा जल में, जल में प्रकाश का चाल, जल में प्रकाश का चाल। अब यहाँ दूसरा माध्यम ले लिए प्रकाश का चाल, तो प्रकाश का चाल किसे दिखाएंगे अब? तो जल में प्रकाश का चाल को भी से दिखाएंगे। एवं तरंग दैर्ध्य क्या है, एवं लिखेंगे तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य क्या रहेगा? तो जल का तरंग दैर्ध्य किससे दिखाते हैं? लेमडा डब्लू, मतलब लेमडा डब्लू, डब्लू मतलब वाटर, लेमडा डब्लू है तो इतना यहाँ पर पहले माना में लिख लेंगे। यहाँ दो माध्यम है, पहला माध्यम जो है हवा है और दूसरा माध्यम जो है पानी है। अब यहाँ पे लिखेंगे निर्वात में प्रकाश का चाल, निर्वात में प्रकाश का चाल, निर्वात में प्रकाश का चाल, प्रकाश का चाल। तो प्रकाश का चाल, चाल का सूत्र क्या होता है? तो आप सभी विद्यार्थी जानते होंगे, सूत्र होता है आवृत्ति गुणे, आवृत्ति गुणे क्या होता है? तरंग दैर्ध्य होता है। आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य किसका सूत्र है? यह तो चाल का सूत्र है आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य।
तो अब यहाँ पे प्रकाश के चाल को किससे प्रदर्शित करेंगे? तो सी से प्रदर्शित करेंगे। आवृत्ति को गामा से प्रदर्शित करेंगे, तरंगदैर्ध्य को लेमडा से प्रदर्शित करेंगे। यहाँ पर जो है प्रकाश का चाल में अगर देखा जाए तरंगदैर्ध्य क्या है तो लेमडा है, तो निर्वात में तरंगदैर्ध्य को लेमडा से प्रदर्शित किया जाएगा, इसलिए इसको समीकरण नंबर अब क्या बना लेंगे, एक बना लेंगे। तो सी बराबर क्या हो गया, गामा गुणे लेमडा। गामा का नाम क्या है, आवृत्ति है, और लेमडा का नाम क्या है, तरंगदैर्ध्य है। तो यह तो निर्वात में प्रकाश का चाल हो गया। अब लिखेंगे जल में प्रकाश का चाल, जल में प्रकाश का चाल। अब जल में प्रकाश का चाल अभी किससे प्रदर्शित करेंगे? तो जल का चाल बराबर पहले सूत्र लिखेंगे। चाल बराबर सूत्र क्या है? तो ऊपर देख लीजिए सूत्र क्या लिखा गया है, आवृत्ति, आवृत्ति गुणे तरंग दैर्ध्य। आवृत्ति गुणे क्या है, तरंग दैर्ध्य। यह किसका सूत्र है? तो यह चाल का सूत्र है। अब चाल किसे दिखाएँगे यहाँ पर, भी से, और आवृत्ति गामा से, और गुणे करके तरंगदैर्ध्य लेमडा डब्लू से। अब यहाँ लेमडा डब्लू क्यों लिखे हैं? क्योंकि जल है और जल का तरंगदैर्ध्य लेमडा डब्लू से प्रदर्शित किया जाता है, और हवा में जो तरंगदैर्ध्य होता है उसको लेमडा से प्रदर्शित किया जाता है। अब समीकरण एक और समीकरण दो को दोनों को क्या करेंगे, भाग कर देंगे। अब यहाँ लिखेंगे समीकरण एक भागा समीकरण दो से, समीकरण एक में समीकरण दो से क्या करेंगे, भाग कर देंगे। तो समीकरण एक क्या है, तो समीकरण एक में सी है और समीकरण दो में क्या है, भी है, बराबर हो गया। समीकरण एक में गामा लेमडा है और समीकरण दो में गामा लेमडा डब्लू है। तो यह समीकरण एक और समीकरण दो को आपस में क्या कर दिए हैं, यहाँ पर भाग कर दिए हैं। अब यहाँ पर जो है लेमडा से लेमडा क्या हो जाएगा, गामा से, ध्यान देंगे, गामा से गामा को क्या करेंगे, काट देंगे, क्योंकि अंश में भी है और हर में भी है, तो यह गामा जो है कट जाएगा। गामा कटने के बाद से क्या बचेगा, यहाँ लिखेंगे सी बटा भी बराबर लेमडा बटा लेमडा डब्लू बचेगा। अब यहाँ पर जो है अपवर्तनांक का सूत्र जो है आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, क्योंकि हम लोग जानते हैं अपवर्तनांक एन बराबर होता है प्रकाश का चाल बटा माध्यम का चाल के अनुपात को क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। तो सी बटा भी अगर देखा जाए तो यह किसका सूत्र है, तो सी बटा भी जो है अपवर्तनांक का सूत्र है। अब सी बटा भी को हटा देंगे और उसके स्थान पर क्या लिखेंगे, एन। तो यहाँ क्या बनेगा, एन बराबर हो गया लेमडा बटा क्या बनेगा, लेमडा डब्लू हो गया। तो यहाँ पर एक सूत्र बन गया अपवर्तनांक का।
अगर लेमडा डब्लू को, लेमडा डब्लू जो है नीचे है, इसको ऊपर कर दें तो क्या बनेगा, लेमडा डब्लू बराबर हो जाएगा लेमडा बटा ई एन हो जाएगा। यह किनका सूत्र हो गया, तो यह जल का तरंग दैर्ध्य का सूत्र हो गया। अगर अपवर्तनांक का मान बढ़ता है, याद रखेंगे यदि अपवर्तनांक का मान बढ़ा दिया जाए तो, तो पानी का जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो लिखेंगे जल का जो है अपवर्तनांक बढ़ाने पर, जल का अपवर्तनांक बढ़ाने पर जल का तरंग दैर्ध्य का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जब यहाँ बटा में है, ध्यान देंगे, जब यह मान कम होगा तो यह बढ़ेगा और यह बढ़ेगा तो यह मान घटेगा। तो यहाँ पे लिख लेंगे कि यदि यदि अपवर्तनांक का मान, अपवर्तनांक का मान, अपवर्तनांक का मान मान बढ़ा दिया जाए, अपवर्तनांक का मान बढ़ा दिया जाए, दिया जाए तो जल में दिया जाए तो जल जल का तरंग दैर्ध्य, तर, जल का तरंग दैर्ध्य का मान क्या हो जाएगा, तरंग दैर्ध्य का जो मान है वह तरंग दैर्ध्य का, तो तरंग दैर्ध्य का मान घट जाता है, घट जाता है। तो ध्यान देंगे यहाँ पर अपवर्तनांक को अगर बढ़ाते हैं तो पानी का जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान क्या हो जाता है, घट जाता है। अगर अपवर्तनांक के मान को घटा दिया जाए तो जल का जो तरंग दैर्ध्य है उसका मान क्या होगा, बढ़ जाएगा। मतलब यह बढ़ेगा तो यह घटेगा और ये घटेगा तो यह बढ़ेगा। तो उम्मीद करते हैं यह आप लोगों को मान जो है समझ में आ गया होगा कि दो माध्यम में तरंग दैर्ध्य के मान में क्या परिवर्तन हुआ। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में जरूर नोट कर लीजिए। और आज जो है यह पाठ जो है तरंग प्रकाश की जो है समाप्त हो गया, लास्ट भाग था यह। अब कल से जो है इस पाठ का एनसीईआरटी प्रश्न को हल करके बताया जाएगा, एक एक एनसीईआरटी प्रश्न को हल करके जो है आपको समझाया जाएगा। तो आप सभी विद्यार्थी उस वीडियो को जरूर देखिएगा और एक नोट्स भी बनाते चलिएगा। तो इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कर दीजिए। तो आज का वीडियो इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में। तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।